यूट्यूब चैनल PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए, जो आपने मॉर्निंग में अपना पेपर दिया है उसका हम हिंदी का सेक्शन अपना करेंगे। सीटेट का जो आपका पेपर सेकंड होता है, पेपर टू जो कि अब आपका मॉर्निंग शिफ्ट में हुआ था आज पेपर आपका, तो इसमें पहला पेपर जो आपका 21 जनवरी में आज ही के दिन जो आपका पेपर हुआ था, भाग फोर्थ जो आपका आता है, जिसमें जो लैंग्वेज आपकी फर्स्ट यानी हिंदी की जो लैंग्वेज आपकी होती है, वहाँ हम क्वेश्चन यहाँ पर करने वाले। तो सबसे पहले जो यहाँ पर आता है क्वेश्चन कि 91 से पहले आपको एक गद्यांश दिया गया जिसमें आपके 91 से लेके क्वेश्चन बनने वाले हैं 99 तक। तो ये गद्यांश आपका, इस गद्यांश से आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गद्यांश से जो आपके क्वेश्चन बनेंगे, तो पहला क्वेश्चन आता है, जल्दी जल्दी अपने क्वेश्चन अपने मैच आप कर सकते हो। तो क्वेश्चन फर्स्ट आता है 91 कि गद्यांश के आधार पर कहा जा सकता है कि गद्यांश के आधार पर क्या कहा जा सकता है। ऑप्शन फर्स्ट कि परिवर्तन तीव्र गति से होता है, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है कि परिवर्तन महत्वपूर्ण नहीं होते, रॉन्ग। थर्ड ऑप्शन है कि परिवर्तन जो होता है, जो चेंजेस होता है, वो मानव जीवन का एक सत्य है, यानी जो ह्यूमन की जो लाइफ है उसका एक ट्रू है, ये ट्रू है आपका कि जो चेंजेस होता है, जो परिवर्तन है। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92 कि विशेषण या विशेष्य का उदाहरण नहीं है। जो विशेषण है, जो विशेष्य है, उसका एग्जाम्पल नहीं होगा, तो क्या नहीं होगा। ऑप्शन फर्स्ट की आध्यात्मिक दुनिया, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है रूपात्मक परिवर्तन, रॉन्ग। थर्ड ऑप्शन है अंधेरे युग, रॉन्ग। फोर्थ ऑप्शन है मानव अस्तित्व, राइट। तो ऑप्शन फोर्थ करेक्ट होगा, मानव अस्तित्व राइट आंसर है। नेक्स्ट 93 क्वेश्चन है कि अध्यात्म शब्द में एक प्रत्यय लगाने पर शब्द बनेगा। जो आध्यात्मिक शब्द आपको दिया गया, अगर हमने इसमें एक प्रत्यय अगर हम यहाँ पर लगाते हैं तो जो वर्ड है वो क्या बनेगा, आध्यात्मिक आपका बनता है। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट 94 क्वेश्चन है कि उन्नति प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि मनुष्य, यानी उन्नति प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि जो मनुष्य है, ऑप्शन फर्स्ट है कि संघर्षित संघर्षरत रहे और विद्रोह करे, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है अपनी खूबियों को जान ले, नो रॉन्ग। थर्ड ऑप्शन आता है अपनी कमियों को जान ले, जो उनमें कमियां आती हैं उनको जान ले, बिल्कुल सही है, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 95 है कि प्रगति, जो प्रगति अगर प्राप्त करने का व्यवस्थित तरीका किसके पास नहीं था, तो प्रगति प्राप्त करने का जो व्यवस्थित जो तरीका होता है वो किसके पास नहीं था। तो चलिए पहले ऑप्शन है कि आदि मानवों के पास, बिल्कुल सही है, आदि मानवों के पास ये आपका जो था प्रगति प्राप्त करने का तरीका नहीं था। एक जो अरेंजिंग होता है व्यवस्थित तरीके किसके पास नहीं था, वो होता था आपका आदि मानव।
जो आदि मानव होते थे उनके पास ये नहीं था, तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट हो गया। नेक्स्ट 96 क्वेश्चन है कि मानव के कौन से तीन पक्ष है, जो मानव है उसके कौन कौन से तीन पक्ष आते हैं। ऑप्शन फर्स्ट भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक, राइट है, ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 97 के उल्लेखनीय परिवर्तन से तात्पर्य है। ऑप्शन फर्स्ट पुरस्कृत परिवर्तन, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है बड़े बड़े परिवर्तन, रॉन्ग। थर्ड ऑप्शन है महत्वपूर्ण परिवर्तन, राइट। कैसे, यानी जो इंपॉर्टेंट चेंजिंग होते हैं, ऑप्शन थर्ड यहाँ पर राइट हो जाएगा कि महत्वपूर्ण परिवर्तन आपका करेक्ट आंसर है। अब आता है नेक्स्ट आपका, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 98 कि मानव शब्द में किस प्रत्यय और उपसर्ग का प्रयोग संभव है, यानी जो उपसर्ग होता है और प्रत्यय इसमें आपका पूछा गया है कि प्रत्यय और उपसर्ग कौन सा आपका है। तो चलिए यहाँ पर जो प्रयोग यानी संभव है, पॉसिबल है, वो कौन सा आपका है, तो यहाँ पर पॉसिबल जो है वो ई है और ए आपका है, ऑप्शन सेकंड करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99 जो आपका पैसेज से गद्यांश से आपका क्वेश्चन बना हुआ है 99 कि आदि मानव ने डैश क्षेत्र में प्रगति की परंतु डैश क्षेत्र में प्रगति नहीं कर सका। तो कौन से क्षेत्र में वो प्रगति नहीं कर सका था? ऑप्शन फर्स्ट मानसिक और भौतिक, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है आध्यात्मिक और भौतिक, ये भी रॉन्ग है। थर्ड ऑप्शन आता है भौतिक और मानसिक, ये भी गलत है। तो किसमें, यानी आदि मानव ने भौतिक क्षेत्र में प्रगति तो की लेकिन जो आप आध्यात्मिक क्षेत्र में वो प्रगति नहीं कर सका, तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका है। अब आता है नेक्स्ट आपका, यहाँ पर एक कविता दी गई है, कविता की पंक्ति आपको दी गई है, कविता है और कविता की पंक्तियों से आपके क्वेश्चन बनने वाले हंड्रेड से लेके वन जीरो फाइव तक क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड की ओर बढ़ते हैं कि सब क्वेश्चन नंबर जो हंड्रेड है कि समूह से भिन्न शब्द, यानी जो ग्रुप में जो शब्द है उससे युग्म है, शब्द युग्म कौन सा है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर हार और विहार आपका हो गया, जैसे प्रकाश है या अंधकार हो गया, ये सही आपका है, सत्य असत्य होगा, जय पराजय आपका है। यहाँ पर जो समूह से भिन्न है यानी डिफरेंट क्या होगा, यहाँ पर हार और विहार जो है ये डिफरेंट आपका है, ऑप्शन सेकंड यहाँ पर करेक्ट हो गया। नेक्स्ट आता है वन जीरो वन क्वेश्चन कि अंधकार डैश का प्रतीक नहीं है। जो अंधकार होता है वो किसका प्रतीक नहीं होता? ऑप्शन फर्स्ट समाधान का, यानी अगर अंधकार होता है तो अंधकार जो है वो प्रतीक या सिंबलाइज किसका नहीं, समाधान का, समस्या का। तो समाधान जो है ऑप्शन सेकंड फर्स्ट जो होगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट वन जीरो टू क्वेश्चन है कि कविता में डैश पर सर्वाधिक बल दिया गया है, तो किस पर सबसे ज़्यादा बल यहाँ पर दिया गया है? प्रकाश पर, जो लाइटिंग है प्रकाश है उस पर सबसे ज़्यादा बल यहाँ पर दिया गया है, ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वन जीरो थ्री क्वेश्चन है कि कविता के अनुसार राही की विशेषता है, जो राही है उसकी विशेषता क्या थी कि ऑप्शन फर्स्ट है कि हर परिस्थिति में जो भी सिचुएशन हो, कोई से भी सिचुएशन हो, उसमें कार्यरत रहना, उसमें क्या करना, कार्यरत रहना। तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ बिल्कुल करेक्ट आपका है, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा।
अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104 कि इस कविता का मुख्य स्वर है, जो कविता है उसका जो मेन स्वर है वो क्या आता है, मुख्य स्वर क्या है? ऑप्शन फर्स्ट देशभक्ति, तो देशभक्ति आपका है, ऑप्शन फर्स्ट देशभक्ति राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 105 क्वेश्चन की कविता के अनुसार किसी भी स्थिति में कोई भी सिचुएशन हो उसमें क्या करना बनना रहना चाहिए कि दुखी नहीं होना चाहिए, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है सिर नहीं कटना चाहिए, रॉन्ग। थर्ड ऑप्शन है कि अंधकार नहीं होना चाहिए, ये भी रॉन्ग है। और फोर्थ यानी कविता के अकॉर्डिंग अगर हम चले, पोएम के अकॉर्डिंग अगर हम चलते हैं तो कोई भी सिचुएशन हो उस स्थिति में यानी स्वाभिमान बना रहना चाहिए, ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 106। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 106, इसमें पूछा गया है कि मिडिल स्तर पर अध्यापन करने वाली अध्यापक एक पाठ्य सामग्री छोटी कहानी पठन के लिए देती है और कहती है कि सत्ता एवं न्याय के दृष्टिकोण से इस पाठ्य सामग्री के अर्थ व विचारों पर चर्चा करो। अध्यापक अपने शिक्षार्थियों में किसकी विकास करने की चेष्टा कर रहे हैं? तो किसके विकास करने की चेष्टा कर रहे हैं? समालोचनात्मक भाषा विकास की। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 107 क्वेश्चन की अंतर्भाषिक पहचान क्या है? तो अंतर्भाषिक पहचान क्या होगी? ऑप्शन फर्स्ट अंतर्भाषिक जो पहचान है वो क्या होगी, यहाँ पर आपको बताना है कि शिक्षार्थी के निर्णय कुछ तो सहजात भाषा में और कुछ लक्ष्य भाषा में समान होते हैं, सेम आपके होते हैं। ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट 108 क्वेश्चन है कि एक भाषा अध्यापक अंग्रेजी में कहानी सुनाती है और शिक्षार्थियों से कहती है कि उन्हें जो भी भाषा आती है उस भाषा में यह कहानी समूह में सुनाए, फिर कक्षा की सामान्य भाषा में यही कहानी सुनाए। इस शिक्षण शास्त्र युक्ति को किस रूप में जाना जाता है? बहुभाषा शिक्षण। कैसा? यानी बहुभाषा मल्टी लैंग्वेज शिक्षण आपका होता है। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका बहुभाषा शिक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 109 कि कक्षा 7 की अध्यापिका जोड़ियों यानी पेयर्स में कार्य करने वाली जो गतिविधि करवा रही है, जिसमें सभी जोड़ियां पेयर्स को 10 वाक्यों की कहानी पर काम करने के लिए देती है। पहली जो पहली है वो जोड़ीदार पहला वाक्य पढ़ती है और दूसरी जोड़ीदार उस वाक्य को लिखती है। अब दूसरी जोड़ीदार दूसरा वाक्य पढ़ती है और पहली जोड़ीदार उस दूसरे वाक्य को लिखती है। इस तरह से दोनों जोड़ीदार कहानी पूरी करते हैं। बाद में वे मूल कहानी से अपने लिखे हुए की तुलना करते हैं। इस गतिविधि को क्या कहेंगे? जो एक गतिविधि है उसको क्या बोला जाएगा? पारस्परिक श्रुतलेख, बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन फर्स्ट पारस्परिक श्रुतलेख आपका करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 110 कि एक शिक्षार्थी किसी विशिष्ट जानकारी प्राप्त करने के लिए समाचार पत्र से समाचार पढ़ती है, इस पठन को क्या कहेंगे? जो पठन होता है इसको क्या बोले जाएगा? बारीकी से पठन। ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा, बारीकी से पठन। नेक्स्ट आता है वन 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 क्वेश्चन कि व्याकरण के शिक्षण अधिगम में प्रक्रियात्मक ज्ञान क्या है? जो व्याकरण है, जो ग्रामर होता है, उसके शिक्षण अधिगम में जो प्रक्रियात्मक जो ज्ञान होता है वो क्या होता है आपका? यह जानना कि व्याकरणिक प्रश्न या तत्व जो फैक्ट होते हैं उसको कैसे किया जाए। ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट वन वन टू क्वेश्चन आता है कि कक्षा छठी की शिक्षार्थी या कोई भी श्रेया वो अपने पिता के स्थानांतरण के कारण पंजाब के जालंधर से तमिलनाडु के मदुराई जाती है। वह मातृभाषा के कारण पंजाबी जानती है और विद्यालय में द्वितीय भाषा के रूप में अंग्रेजी भी जानती है। उसने अपने पड़ोसियों, जो नेबर्स होते हैं, पड़ोसियाँ हैं, उनकी मदद से तमिल बोलना और पढ़ना सीख लिया है। उसके द्वारा जानी गई भाषाओं के संदर्भ में कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही आपकी होगी? तो कौन सी स्टेटमेंट सही है क्वेश्चन नंबर वन वन टू का? तो राइट आंसर क्या होगा कि पंजाबी और तमिल भाषा अर्जन है और अंग्रेजी भाषा अधिगम के अंतर्गत आएगी। ऑप्शन सेकंड यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर वन वन थ्री कि कोझिकोडी के एक विषय विशेष समुदाय में बोली जा रही मलयालम इसी स्थान में दूसरों के द्वारा बोली जा रही मलयालम से थोड़ी सी भिन्न है। ए, भी विशेष समुदाय द्वारा बोली जा रही मलयालम को किस रूप में जाना जाएगा? तो किस रूप में यहाँ पर जाना जाएगा कि मलयालम की क्षेत्रीय बोली, जो मलयालम की क्षेत्रीय बोली यानी ऑप्शन थर्ड यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वन वन फोर क्वेश्चन है कि त्रिभाषा सूत्र के बारे में पूछा गया कि कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। ऑप्शन फर्स्ट है कि मातृभाषा घर की भाषा अंग्रेजी प्रथम भाषा के रूप में रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है कि मातृभाषा घर की भाषा क्षेत्रीय भाषा प्रथम भाषा के रूप में राइट। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है वन वन फाइव क्वेश्चन कि नीचे दिया गया अधिगम कार्य शिक्षार्थियों को भिन्न भिन्न समूहों में करने के लिए दिया गया, पता लगाइए कि शब्द संपदा के अधिगम की इस गतिविधि को किस रूप में जाना जाएगा। तो निम्नलिखित शब्दों से संबंधित शब्द और वाक्यों का आपको पता लगाना है, जैसे परिवार हो गया, संबंध या भावनाएं आपको दी गई है। तो फर्स्ट ऑप्शन आता है कि शब्द जाल आपका है रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आता है कि थीम आधारित शब्दावली राइट। ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर वन वन सिक्स कि शिक्षण की वह विधि जिसमें अध्यापक और चार विद्यार्थी विभिन्न भूमिकाओं के साथ एक सहयोगात्मक अधिगम समूह का गठन करते हैं, पाठ्य वस्तु की विषय वस्तु पर संवाद किया जाता है जिससे समीपस्थ विकास का क्षेत्र सर्जित होता है और परिमाणत पठन बोध में सुधार होता है। इस विधि को क्या कहेंगे? जो ये विधि होती है इसको क्या बोला जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट है मॉडल पठन, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है व्याकरण अनुवाद विधि, रॉन्ग। थर्ड ऑप्शन है पारस्परिक शिक्षण, राइट। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है वन वन सेवन क्वेश्चन कि वह भाषा क्या है जिसका प्रयोग हम दिन प्रतिदिन के लिए आमने सामने की अंत्यक्रिया के लिए करते हैं। ऑप्शन फर्स्ट अंतर्वैयक्तिक भाषा निपुणता, रॉन्ग। सेकंड ऑप्शन है संज्ञानात्मक अकादमिक भाषा निपुणता कल्प, रॉन्ग। थर्ड ऑप्शन है बुनियादी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण कौशल बिक्स, राइट। यानी ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन वन एट कि उपचारात्मक शिक्षण किसके लिए है? जो उपचारात्मक जो शिक्षण होता है वो किसके लिए होता है? उन शिक्षार्थियों और अध्यापकों के लिए होता है जिन्हें अपने शिक्षण अधिगम युक्तियों को समझने और बदलने या सुधार लाने की ज़रूरत होती है। ऑप्शन फोर्थ करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन वन नाइन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संकेत भाषा के बारे में सही स्टेटमेंट नहीं दी गई कि संकेत भाषा की व्याकरण नहीं होती है। बिल्कुल सही है ऑप्शन फोर्थ, यानी जो सही नहीं है करेक्ट आपका नहीं है, ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट वन ट्वेंटी लास्ट क्वेश्चन आपका है हिंदी का कि निम्नलिखित में से कौन सा विस्तृत पठन का उद्देश्य नहीं है? सराहना बोध के लिए पठन, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। ये लास्ट क्वेश्चन आपका था। चलिए, जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.